Hello everyone, this is Prakshu and you are watching BioLearnum. तो बच्चे आज के इस वीडियो के अंदर बात करेंगे microsporogenesis के टॉपिक के बारे में। microsporogenesis यानी पर्टिकुलर इस अगर मैं फ्लावर की बात करूं तो स्टेमन के अंदर से स्टेमन के अंदर से जो पॉलन ग्रेन की फॉर्मेशन होती है ना, तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं microsporogenesis. अब पोलन ग्रेन का दूसरा नाम माइक्रोस्पोर भी है, तो माइक्रोस्पोर बनने के प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे, microsporogenesis. तो स्टेमन से पोलन ग्रेन का सफ़र आज हम तय करेंगे इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर, तो बने रहिएगा वीडियो के एंड तक। तो अगर मैं बात करूं एक हमारे बायसेक्सुअल फ्लावर की, एंजियोस्पर्म के फ्लावर की, एंजियोस्पर्म यानी ऐसे प्लांट्स जिनके अंदर फ्लावर्स प्रेजेंट होते हैं, तो फ्लावर्स प्रेजेंट हैं, बायसेक्सुअल फ्लावर यहाँ पे रखा गया है, तो इस फ्लावर के अंदर हमारे पास यहाँ पर फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है और मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है। अगर मैं मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात करूं तो स्टेमन को मैंने यहाँ पर अलग कर दिया है। तो स्टेमन के अंदर दो पार्ट्स प्रेजेंट होते हैं। ऊपर वाले पार्ट को हम क्या बोलते हैं बच्चों, ऊपर वाले पार्ट को हम बोलते हैं एंथर और नीचे वाले पार्ट को हम बोलेंगे फिलामेंट। तो एंथर के अंदर पॉलन ग्रेन की फॉर्मेशन होती है, ये तो पता ही होगा। तो एंथर के अंदर से किस तरीके से पोलन ग्रेन बनेगा, इसी प्रोसेस को आज हम पढ़ने वाले हैं। तो एंथर के अगर मैं स्ट्रक्चर की बात करूं तो एंथर कैसा दिखता है। एंथर की बच्चों दो लोब्स प्रेजेंट होती है, देख सकते हो इस पर्टिकुलर डायग्राम के अंदर भी यहाँ पर कि यहाँ पर इसकी दो लोब्स प्रेजेंट हैं। सो it is bilobed और हर लोब के अंदर ना कंपार्टमेंट्स प्रेजेंट होते हैं। जिस तरीके से यहाँ पर ये एक लोब है, one lobe is this, one lobe is this. कैसे आए ये पर्टिकुलर डायग्राम हमारे आगे? अगर मैं एंथर को इस तरीके से कट लगाती हूँ और उसको कट करने के बाद उसके टॉप व्यू को देखती हूँ, उसको ऊपर से देखती हूँ, तो कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर, कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर मेरे सामने आएगा। ओके बच्चों, तो जब ये हमारे पास ये तो हो गई दो लोब्स, और इन दो लोब्स के अंदर यहाँ पर हमारे दो दो थीका और प्रेजेंट होंगे, यानी दो दो कंपार्टमेंट्स भी प्रेजेंट होंगे। तो हम इस स्ट्रक्चर को बोल देते हैं बाइलोब्ड एंड डायथिकस। ओके, तो बाइलोब्ड डायथिकस स्ट्रक्चर रहेगा एंथर का। अगर हम इन पर्टिकुलर थीकास को देखें तो ये जो थीका होते हैं, ये थीका हमारे कैसे हैं, ये थीका यहाँ पर सर्कुलर दिख रहे हैं हमें लाइनिंग में, लाइनिंग में सर्कुलर दिखेंगे और चार प्रेजेंट है। तो ये जो पर्टिकुलर थीका होते हैं यही हमारे माइक्रोस्पोरेंजियम होते हैं। माइक्रोस्पोरेंजियम यानी पोलन सैक्स।
हमें एक सर्कुलर सा स्ट्रक्चर दिख रहा है, इस सर्कुलर स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं कनेक्टिव। ये जो सर्कुलर सा स्ट्रक्चर है ये क्या है? कनेक्टिव। कनेक्टिव जैसा कि नाम है, कनेक्टिव का क्या काम होगा कि जो हमारी एंथर के दो लोब्स हैं उन दो लोब्स के बीच में कनेक्शन का काम करेगा, आपस में उनको जोड़ के रखेगा। तो कनेक्टिव का पर्पस समझ में आ गया। नेक्स्ट अगर मैं माइक्रोस्पोरेंजियम के स्ट्रक्चर की बात करूं तो माइक्रोस्पोरेंजियम का जो एक सर्कुलर सा स्ट्रक्चर है उस पर्टिकुलर स्ट्रक्चर की outer most four layers are present. तो इन फोर लेयर्स के बारे में वन बाय वन हम पढ़ने वाले हैं। चार लेयर्स कौन-कौन सी हैं? अगर मैं स्ट्रक्चर को इस तरीके से यहाँ से ये जूम इन करती हूँ तो ये स्ट्रक्चर कुछ मुझे इस तरीके से दिखेगा। आउटरमोस्ट लेयर की अगर मैं बात करूं, सबसे बाहर सर्कुलर स्ट्रक्चर है ये तो पता ही है, तो सबसे बाहर जो पतली सी layer single celled layer is present, उस सिंगल सेल्ड लेयर को हम बोलते हैं एपिडर्मिस। एपिडर्मिस का फंक्शन तो पता ही है, एपिडर्मिस का क्या फंक्शन होता है कि प्रोटेक्शन का काम करेगा, तो हमारा जो माइक्रोस्पोरेंजियम है उसको वो प्रोटेक्ट करेगा। माइक हमारे एपिडर्मिस के नीचे जो सेकेंड लेयर प्रेजेंट होती है उस लेयर का नाम होता है एंडोथीसियम। क्या नाम होता है? एंडोथीसियम। तो यहाँ पे कौन सी लेयर प्रेजेंट है? Endothecium is present. Endothecium का एक बड़ा ही स्पेसिफिक सा फंक्शन होता है। एंडोथीसियम क्या करता है ना कि देखो बच्चों, अब इस पर्टिकुलर स्ट्रक्चर के अंदर क्या बन रहे हैं, यहाँ पर पोलन ग्रेन्स बन रहे हैं। तो पोलन ग्रेन्स ने आगे जाकर एंथर से बाहर भी निकलना है, तभी वो फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम तक पहुंच पाएंगे, तभी वो स्टिग्मा तक पहुंच पाएंगे। तो उनको बाहर निकलना है तो एंथर को बर्स्ट होना पड़ेगा। तो एंथर की बर्स्टिंग के अंदर एंडोथीसियम का रोल है। एंथर की बर्स्टिंग, एंथर का डेहिसेंस वो कैसे कराता है? It is hygroscopic in nature. कैसा नेचर है इसका? हाइग्रोस्कोपिक। तो ये जो हमारी एंडोथीसियम है ये हाइग्रोस्कोपिक है, ये जितना भी पानी इस एंथर को मिलेगा उसको क्या कर लेगी, सारा का सारा एब्जॉर्ब कर लेगी। और जब एंडोथीसियम वाटर को सारा एब्जॉर्ब कर लेगी तो एंथर कैसा हो जाएगा, ड्राई हो जाएगा, सूखा हो जाएगा। और सूखने के बाद एक पॉइंट ऐसा आएगा कि उसके अंदर पोलन ग्रेन्स भरे हुए हैं तो वो क्या हो जाएगा, बर्स्ट हो जाएगा। बर्स्ट होते ही पोलन ग्रेन्स बाहर लिबरेट हो जाएंगे। तो एंडोथीसियम हमारा हाइग्रोस्कोपिक रहेगा नेचर में और वो एंथर के डेहिसेंस में रोल प्ले करेगा। नेक्स्ट लेयर की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर जो नेक्स्ट लेयर प्रेजेंट है उस नेक्स्ट लेयर को मतलब हम बोल सकते हैं कि दो तीन लेयर्स प्रेजेंट होती हैं, दो तीन लेयर्स होंगी यहाँ पर, तो मोटी सी हम बना देते हैं, to three layers are present और इन लेयर्स को हम बोलते हैं मिडल लेयर्स, बीच में प्रेजेंट है।
Two three layers are present. और इस पर्टिकुलर मिडल लेयर का कुछ खास एज सच सिग्निफिकेंस नहीं है, कुछ खास एज सच फंक्शन नहीं है। अब अगर मैं चौथी लेयर की बात करूं तो ये बहुत ही स्पेशल लेयर है। इस लेयर का क्या नाम है? इस लेयर का नाम है टेपेटम। तो टेपेटम जो है, अब ये स्पेशल कैसे है? तो टेपेटम is special because जो हमारी चौथी लेयर है ये टेपेटम, ये हमारे डेवलपिंग माइक्रोस्पोर्स को नरिश करेगी। जो हमारे डेवलपिंग माइक्रोस्पोर्स हैं, जो हमारे इस माइक्रोस्पोरेंजियम के अंदर, इस पोलन सैक के अंदर जो पोलन्स बनेंगे, जब वो मैच्योर होंगे तो ये जो टेपेटम है वो उसको नरिश करेगी, उसको न्यूट्रिशन प्रोवाइड करेगी। तो टेपेटम के अंदर बहुत सारा साइटोप्लाज्म होगा और हो सकता है इसके अंदर एक से ज़्यादा न्यूक्लियस भी हो, और ये क्या करेगा, हमारे डेवलपिंग पोलन को, डेवलपिंग माइक्रोस्पोर्स को नरिश करेगा। तो नरिशमेंट का काम करेगी टेपेटम। तो इसका फंक्शन बहुत ही स्पेसिफाइड है। अब टेपेटम के अंदर चार लेयर्स हो गई, कौन-कौन सी? Number one is epidermis. Epidermis के नीचे अगर मैं बात करूं कौन सी है? सेकंड एंडोथीसियम। थर्ड हमारी जो प्रेजेंट है that is middle layers, जो कि एक से ज्यादा प्रेजेंट है। और चौथी अगर मैं बात करूं तो टेपेटम is present. तो ये चारों जो है वो प्रेजेंट है। अब इन चारों के अंदर हमारा मेन टिश्यू प्रेजेंट है। कौन सा tissue? Sporogenous tissue. Sporogenous tissue यानी वो टिश्यू जिसने आगे जाकर क्या बनाना है, पोलन ग्रेन्स बनाने हैं। इसके अंदर हमारे पोलन मदर सेल्स होंगे जो कि आगे जाके पोलन ग्रेन्स बनाएंगे। तो स्पोरोजिनस टिश्यू देख सकते हो यहाँ पर, ये जो तुम्हें यहाँ पर सर्कुलर सा स्ट्रक्चर दिख रहा है, this circular structure is sporogenous tissue. अब जब हमारा एंथर है वो यंग है, तो यंग है तो उसके स्पोरोजिनस टिश्यू के जो सेल्स हैं वो भी यंग हैं। पर जैसे जैसे एंथर हमारा मैच्योर होना शुरू होता है तो ये जो हमारे स्पोरोजिनस टिश्यू के सेल्स हैं, this is a cell of sporogenous tissue. तो स्पोरोजिनस टिश्यू का जो हर सेल है वो धीरे-धीरे डिवीजन करना शुरू कर देगा। अब बताओ मुझे कौन से डिवीजन करेगा, तो कैसे डिवीजन होगी, मियोसिस होगा या माइटोसिस होगा? तो because आज हम कौन से प्रोसेस को पढ़ रहे हैं, गैमेट फॉर्मेशन के प्रोसेस को पढ़ रहे हैं। पोलन फॉर्मेशन होनी है, तो पोलन फॉर्मेशन होनी है तो हमारा जो क्रोमोसोमल कंटेंट है वो भी तो टू एन से एन होगा ना। अब तो क्योंकि क्रोमोसोमल कंटेंट आधा होगा, हैप्लॉइड हमें सेल चाहिए, तो हैप्लॉइड सेल को बनाने के लिए कौन से प्रोसेस को करेंगे हम, मियोसिस के प्रोसेस को करेंगे। तो स्पोरोजिनस टिश्यू का जो सेल है वो क्या करेगा, मियोसिस करेगा। मियोसिस करते टाइम अभी ये क्या है, वन सेल है, वन सेल्ड स्टेज है।
वन सेल्ड से पहले ये जाएगा टू सेल्ड के ऊपर, और टू सेल्ड, टू सेल्ड यानी हमारा मियोसिस वन यहाँ पर कंप्लीट हो गया, एंड then meiosis to होगा। मियोसिस टू में क्या हो जाएगा, फोर सेल्ड स्ट्रक्चर बन जाएगा। तो यहाँ पर अब ध्यान देने वाली बात यह है कि जब फोर सेल्ड स्ट्रक्चर बनेगा तो ये जो चारों सेल्स हैं ये आपस में से अलग नहीं होते हैं, मतलब न्यूक्लियस तो डिवाइड करते जा रहे हैं, साइटोप्लाज्म भी ऑलमोस्ट डिवाइड हो रहा है, बट ये जो सेल्स हैं आपस में अटैच्ड हैं, आपस में जुड़े हुए हैं। तो इस पर्टिकुलर स्ट्रक्चर को जिसके अंदर चार सेल्स प्रेजेंट हैं, ऐसे स्ट्रक्चर को हम नाम दे देते हैं माइक्रोस्पोर टेट्राड। तो हमारा यहाँ पर माइक्रोस्पोर टेट्राड बन चुका है जिसके अंदर चार सेल्स प्रेजेंट है और हर सेल की प्लॉइडी क्या होगी, क्रोमोसोमल कंटेंट कितना होगा बच्चों, एन होगा। तो ये जो हमारा सेल था इसकी प्लॉइडी क्या थी, it was two N, two N से हमारा एन सेल बन चुका है, हैप्लॉइड सेल्स बन चुके हैं। अब ये जो माइक्रोस्पोर टेट्राड है इसके अंदर कितने टेट्राड के अंदर कितने सेल्स हैं, चार सेल्स हैं। तो जैसे जैसे हमारा एंथर डेवलप होगा, एंथर मैच्योर हो रहा है, वैसे वैसे हमारी एंडोथीसियम क्या करेगी, उसका पानी सोखती चली जाएगी, एब्जॉर्ब करती चली जाएगी और हमारे जो स्पोरोजेनस टिश्यू के सेल्स हैं वो माइक्रोस्पोर टेट्राड्स बनाते चले जाएंगे। तो प्रोसेस चलता जा रहा है। एक टाइम ऐसा आ जाएगा कि हमारा ये जो पर्टिकुलर स्ट्रक्चर है, हमारा जो स्पोरोजेनस टिश्यू है वो फिल हो जाएगा किससे, पोलन टेट्राड से। और वो क्या होगा, बाहर की जो लेयर्स है उनको क्या करेगा, वो पर्टिकुलर लेयर्स डेहिसेंस हो जाएगा, उसका एंथर का डेहिसेंस हो जाएगा और ये जो हमारे जितने भी माइक्रोस्पोर टेट्राड्स हैं वो बाहर निकलने की पूरी तैयारी कर लेंगे। सो, जैसे जैसे इनका टाइम आता है बाहर रिलीज होने का, at the time of dehiscence, ये जो हमारे पर्टिकुलर टेट्राड है ये चार अलग-अलग पोलन ग्रेन्स के अंदर टूट जाते हैं, बिखर जाते हैं। इनको हम बोलते हैं माइक्रोस्पोर्स या फिर पोलन ग्रेन। ये हमारे क्या है, पोलन ग्रेन, और ये रिलीज हो जाएंगे एंथर से बाहर। तो बात करें अगर पोलन के स्ट्रक्चर की, तो पोलन का स्ट्रक्चर कैसा होता है, कैसा दिखता है, ये सर्कुलर है, ठीक है, अंदर वाली इसकी लेयर कुछ ऐसी है, बाहर इसके एक एक्स्ट्रा लेयर प्रेजेंट होती है कुछ इस तरीके से, इरेगुलर सी, ठीक है। अंदर वाली लेयर को हम नाम दे देते हैं इंटाइन। अंदर वाली लेयर को हम क्या बोलेंगे, इंटाइन, और बाहर वाली लेयर को हम क्या बोलेंगे, एक्साइन। जो हमारी एक्साइन होती है वो बहुत ही हार्ड होती है, हार्ड मटेरियल की बनी होगी। और कौन सा मटेरियल होता है, स्पोरोपोलेनिन। स्पोरोपोलेनिन की ये हमारी एक्साइन बनी होगी।
तो स्पोरोपोलेनिन एक तरीके का बहुत ही रेजिस्टेंट मटेरियल है, बहुत ही टफ मटेरियल है, उसकी एक्साइन बनी होगी। पोलन ग्रेन की जो आउटरमोस्ट कवरिंग है वो एक्साइन है और ये पर्टिकुलर मटेरियल पोलन ग्रेन को बहुत ही रेजिस्टेंट बनाएगा, बहुत ही टफ बनाएगा। ठीक है, अगर मैं इंटाइन की बात करूं तो इंटाइन हमारी अंदर वाली लेयर है और वो किससे बनी होगी, वो सेल्यूलोज और पेक्टिन से बनी होगी। इसके अंदर क्या होगा, हमारा पोलन ग्रेन प्रेजेंट है। तो वो पोलन ग्रेन की अगर मैं बात करूं, अब इसके अंदर दो सेल्स प्रेजेंट होते हैं। पोलन ग्रेन जब रिलीज होने वाला होता है तो ये टू सेल्ड स्टेज पर रिलीज होगा। टू सेल्ड, अगर मैं ऊपर वाले सेल की बात करूं तो ऊपर वाला सेल थोड़ा सा बड़ा होता है और इस सेल को हम बोल देते हैं वेजिटेटिव सेल। ऊपर वाला सेल कौन सा है, वेजिटेटिव सेल, और नीचे वाला सेल कौन सा है, जनरेटिव सेल। ठीक है, एक बात बतानी रह गई कि जो हमारा एक्साइन है वो एक यहाँ पर एक छोटा सा अपर्चर होगा, छोटा सा होल होगा जहां पर ये पर्टिकुलर स्पोरोपोलेनिन, ये पर्टिकुलर एक्साइन प्रेजेंट नहीं होगी। तो एक्साइन यहाँ पे क्यों प्रेजेंट नहीं होगी, ये टफ मटेरियल यहाँ पे क्यों नहीं प्रेजेंट, क्योंकि यहाँ से हमारी फ्यूचर में पोलन ट्यूब बनेगी जो पोलन जर्मिनेशन में हेल्प करेगी। तो ये हार्ड मटेरियल वहां से पोलन ट्यूब नहीं बनने देगा, तो इसलिए वहां पर स्पोरोपोलेनिन हमारा एब्सेंट होगा। वापस से चलते हैं टू सेल्ड स्ट्रक्चर के ऊपर कि जब पोलन रिलीज हो रहा है तो उसके अंदर अब दो सेल बन चुके हैं। डिवीजन कैसा होगा, माइटोटिकली ही डिवीजन चलेगा अब, क्योंकि एन अचीव हो चुका है हमारा, प्लॉइडी क्या होगी एन, तो अब आगे ज-, जब भी सेल डिवीजन होगा तो क्या होगा, मी-, अ, माइटोटिकली होगा। अब ये जो पर्टिकुलर हमारा पोलन है इसके अंदर एक तो हमारा वेजिटेटिव सेल है, एक जनरेटिव सेल है। वेजिटेटिव सेल का जो हमारा न्यूक्लियस है वो थोड़ा सा बड़ा होगा और इरेगुलर होगा, जनरेटिव सेल का न्यूक्लियस छोटा सा होगा, और ये जो पर्टिकुलर सेल है ये, ये हमारा स्पिंडल शेप है, स्पिंडल शेप सेल हमारा ये है। ठीक है, अब वेजिटेटिव सेल का क्या काम है, वेजिटेटिव सेल का काम है इस पर्टिकुलर पोलन को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करना। तो it will be rich in cytoplasm, nutrient reserves होंगे इसके अंदर, तो बहुत सारा खाना इसके अंदर भरा हुआ है और ये न्यूट्रिशन प्रोवाइड करने का काम करेगा। जनरेटिव सेल आगे जाकर हमारे मेल गैमीट्स को रिलीज करेगा। याद रखना है बच्चों, जो पोलन ग्रेन है वो हमारा मेल गैमीट नहीं है, तो मेल गैमीट ये आगे जाकर रिलीज करेगा, इसलिए हम पोलन ग्रेन को मेल गैमीटोफाइट भी बोलते हैं। क्या बोल देते हैं, मेल गैमीटोफाइट।
तो हमारा जो पोलन ग्रेन है उसी ने आगे जाकर जो गैमीट्स हैं उनको रिलीज करना है। तो अब बात करते हैं जो जनरेटिव सेल है हमारा, ये जनरेटिव सेल कुछ पर्टिकुलर प्लांट्स के अंदर जो होता है, एंजियोस्पर्म्स के अंदर 60% अगर मैं बात करूं, 60% के अंदर ये पर्टिकुलर जो हमारा जनरेटिव सेल है वो आगे डिवाइड कर जाता है और कितने सेल्स बन जाते हैं इसके, 3। तो 3 सेल्ड जो है वो 60% एंजियोस्पर्म्स जो है वो 3 सेल्ड स्टेज के ऊपर अपने पोलन ग्रेन को रिलीज करते हैं, जिसमें से जनरेटिव सेल हमारा आगे फर्दर टूट गया है और जो हमारे 40% एंजियोस्पर्म्स हैं वो इसको 2 सेल्ड स्टेज पर रिलीज करते हैं। अब जनरेटिव सेल के अंदर से जो दो सेल्स बनेंगे, वो जो दो सेल्स हैं वो एक्ट करेंगे एज मेल गैमीट्स और पोलन ट्यूब के अंदर से वो जाएंगे हमारे स्टिग्मा के पास female. And this all ends up with microsporogenesis. I hope video आपके लिए ज़रूर हेल्पफुल रहा होगा। In case you want more such videos, please subscribe to my channel. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.